हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिव्या और welcome है आपका मेरे चैनल Divya's Kitchen में। आज हम milk cake बनाने जा रहे हैं। इसको कलाकंद भी कहते हैं। ये एक स्वीट डिश है और बहुत ही टेस्टी लगती है। लॉकडाउन का टाइम है तो आपको ये बाहर नहीं मिल सकती इस समय, तो इससे अच्छा है कि इसको घर पे ही बना के एंजॉय करें। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाएंगे और बहुत ही जल्दी बन जाएगी। तो आइए चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। और रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे आने वाली नई रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये कलाकंद हम बिल्कुल बाज़ार जैसा बनाएंगे, एकदम दानेदार कलाकंद जो बाज़ार में मिलता है बिल्कुल वैसा ही बनाएंगे। तो आइए चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पे मैंने दूध ले लिया है, करीब दो लीटर के करीब ये दूध है और इसको अभी हम रख देते हैं बॉईल करने के लिए। इसको अभी हम बॉईल करेंगे और इसको चलाते रहेंगे। ध्यान रहे ये नीचे से लगे ना, थोड़ा सा टाइम लगता है इसको बॉईल करने में, तो ये प्रोसेस थोड़ा सा लंबा रहता है। बस आपको इस तरीके से इसे बीच बीच में चलाते रहना है ताकि दूध जो है वो नीचे चिपके ना। कलाकंद बहुत ही टेस्टी मिठाई होती है और बाज़ार में तो बड़ी आसानी से मिल जाती है, पर घर पे जो फ्रेश मिठाई बनती है उसका तो मज़ा ही कुछ और होता है। कोई मिलावट नहीं होती, कुछ भी नहीं होता उसमें। एकदम फ्रेश कलाकंद बना के घर पे खाएं, उसकी बात अलग है। तो अभी आप देख सकते हैं दूध मेरा इतना से इतना हो गया है ये उबल के। तो अभी हम इसको और थोड़ा सा बॉईल करेंगे। करीबन हमें दूध हाफ से थोड़ा सा कम कर लेना है। तो अभी देख सकते हैं आप ये मिल्क बॉईल हो गया है, कितना कम रह गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से देखिए मलाई भी ऊपर आने लगी है। इसको किनारे किनारे से जो मलाई जम जाती है उसको भी हम इस तरीके से निकाल लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस, तो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। मैंने इसमें एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाला है और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। अगर ज़रूरत पड़ी तभी और डालना है। तो इससे क्या होगा, नींबू का रस डालने से जो दानेदार आपको दिखता है कलाकंद जो बाज़ार में मिलता है, दाने दाने होते हैं उसमें, इससे वो दाने दाने आ जाएंगे।
और इसको इस तरीके से चलाते रहेंगे थोड़ा सा मिक्स करके। अब आप देखें ये दाने दानेदार थोड़ा सा हो गया है और थोड़ा सा दूध और भी जल गया है। तो अब मैं इसमें चीनी डाल लूँगी। चीनी को मैं थोड़ा थोड़ा बैचेस में करके डालूँगी, नहीं तो दूध में से घी निकलने लगेगा। तो इसमें मैंने चीनी थोड़ी थोड़ी करके डाली है और इसको इस तरीके से मिक्स करके अभी हम इसे और थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे। तो बस हमारे सिर्फ चार इंग्रेडिएंट्स में ये कलाकंद बन के रेडी होगा, और वो भी बड़े ही कॉमन से इंग्रेडिएंट्स जो आपके घर पे हमेशा ही अवेलेबल होते हैं। बस इसको हम अभी गाढ़ा कर लेंगे और थोड़ा सा इस तरीके से मिक्स कर करके। और अब मैं इसमें डालने लगी हूँ घी। दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे घी डाला है और इसको कर लेंगे मिक्स अच्छे से। घी को बिल्कुल एंड में डालेंगे। नीचे बेस से अभी इकट्ठा होने लगा है इस तरीके से। तो ये अभी हमारा रेडी है और इसको अभी हम सेट होने के लिए रखते हैं। तो सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक मोल्ड में घी लगा के रखा हुआ है, ग्रीस करके इसको रखा है। इसमें मैं डाल लूँगी और अपने पसंद के अकॉर्डिंग इसको आप जितनी आपको इसकी हाइट रखनी है आप उस हिसाब से इसको सेट कर लें और ऊपर से इस तरीके से थोड़ा सा फ्लैट कर दें। इसको मैंने ऊपर से डेकोरेट किया है थोड़े से पिस्ते से, चॉप किया हुआ पिस्ता है ये। तो अब इसको करीब दो तीन घंटे के लिए हम इसी तरीके से छोड़ देंगे। तो अभी ये सेट हो गया है हमारा और अपने मनपसंद साइज़ के अकॉर्डिंग इसको हम कट कर लें। कलाकंद बनके बिल्कुल रेडी है। घर का बना हुआ फ्रेश कलाकंद बिल्कुल दानेदार बाजार जैसा टेस्ट में आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट किसी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।